एक विषय का विद्वान दस विषय का मूर्ख होता है। नहीं, आपने कभी सोचा है कि नहीं? एक विषय का विद्वान दस विषय का मूर्ख होता है। इसीलिए पीजीआई में जाओ तो डेढ़ सौ डॉक्टर हैं, लेकिन हर डॉक्टर के नीचे लिखा है एमडी, सब एमडी है, नीचे लिखा है शिशु रोग विशेषज्ञ, अस्थि रोग विशेषज्ञ, फला रोग विशेषज्ञ। अब अस्थि रोग विशेषज्ञ से पूछो कि छः महीने का बच्चा गला रुधा है, कौन सी दवा दे? कहें भैया लेके जाओ किसी और के पास, हमारे समझ नहीं आता। लेकिन ये जो विद्या है, ठाकुर की कृपा जब हो जावे तब कहीं पढ़ने नहीं जाना है, सब कुछ दिमाग में वहीं आके बैठ जाता है। और जो ठाकुर के विद्यालय में पढ़ा कभी फेल नहीं हो सकता महाराज। इसीलिए कबीर कभी स्कूल में नहीं गए। कबीर कहते हैं तू कहता कागज की लेखी, मैं कहता आंखों की देखी। और कबीर किसी विश्वविद्यालय में पढ़ने नहीं गए, और आज भी हर विश्वविद्यालय में कबीर कबीर के साखी रमैनी बीजक पर कोई भी पीएचडी करने को तैयार नहीं। क्यों नहीं है? अक्खड़ भाषा। अब कबीर लिखते हैं, एक अचंभा ऐसा देखा बंदर दू है गाय, दूध दही सब मिलके खावें गिया बनारस जाए। अब करो पीएचडी। विचित्र लिखते हैं कि यह नगरी के करे को रखवरिया, बैल बियाने गाय भई बाझा, और लड़कन के गोदी में खेले महतरिया। अब करो पीएचडी। किस एंगल से लिखा, क्यों लिखा? गलत नहीं लिखा है, लिखा तो सही है। जैसे एक अचंभा ऐसा देखा कि बंदर दूहे गाय, और दूध दही सब मिलके खावें घिया बनारस जाए। ये बंदर कौन है? कहे मन, और इंद्रियां हैं गाय, और इन इंद्रियों के बीच में मन हमेशा सबको घुमाता रहता है, कभी ये, कभी वो, कभी वो, कभी वो, और अंत में धीरे जब अस्सी साल सत्तर साल का हो जाता है, इंद्रियां शिथिल, काम खत्म। लेकिन मन अभी खत्म नहीं है। तो घर वाले करते क्या हैं, जब तक इंद्रियां सचेत थी घर वालों ने खूब काम लिया, मेरे भैया मेरे बाबू, मेरे भैया मेरे बाबू। और अब जब बुढ़ा हो गया, कोई उठने को तैयार नहीं, एक गिलास पानी की कमी नहीं कोई दे सकता, तो कि अब इनको बनारस भेजो, वहाँ मरने से मुक्ति हो जाती है। इसलिए दूध दही सब मिल के खाए। अब जब केवल घी घी बचा, हड्डी हड्डी बचा, तो कहे घिया बनारस जाए। तो कबीर कभी गलत नहीं लिखे हैं, बशर्ते समझने की बात है, बस समझ गई तो सब कुछ हो सकता है।